यह है एक स्मार्टफोन जिसमें बहुत सारे फीचर्स है और यह है एक डम फोन जिसमें बेसिक फीचर्स से ज्यादा कुछ नहीं होता। गाइस, मैंने मान लिया था कि फीचर फोन अब खत्म हो चुके हैं, मगर जब से नोकिया तैंतीस दस रीलॉन्च हुआ है तब से फीचर फोन की डिमांड बढ़ते ही जा रही है। गाइस, इंडिया में पैंतीस करोड़ लोगों के पास डम फोन है, क्योंकि ये फोन तुम्हें सिर्फ सात सौ रुपए तक भी मिल जाएंगे और इनकी बैटरी तो हफ्तों तक चलती है। इसके अलावा स्मार्टफोन में प्राइवेसी का डर तो सबको रहता है, मगर फीचर फोन में इसका स्कोप ही नहीं है। बाकी हमारा अटेंशन स्पैन तो कम हो ही रहा है, उल्टा कितना सारा टाइम वेस्ट भी हो जाता है। तो सोचने वाली बात है कि क्या डम फोन एक स्मार्ट चॉइस हो सकती है।